अब इलस्ट्रेशन वन में आ जाइए। The following is an extract from trial balance of overseas bank as at thirty first March two thousand and twenty one. तो ये दे रखा हुआ है ट्रायल बैलेंस का एब्स्ट्रैक्ट। फिर बिल पर डिस्काउंटेड कितने का दे रखा हुआ है, twelve lakh sixty four thousand का बिल डिस्काउंटेड है। उसके बाद rebate on bill discounted not due on thirty first March two thousand and twenty. तो rebate on bill discounted opening date का कितना दे रखा हुआ है, twenty two thousand one sixty. फिर डिस्काउंट रिसिप्ट कितने का दे रखा हुआ है करेंट ईयर का, one zero five seven zero eight, ये हम लोग के पास दे रखा हुआ है। आगे क्या दे रखा हुआ है, an analysis of bill discounted is as follow. Amount दे रखा है, ड्यू डेट दे रखा हुआ है, बिल का ड्यू डेट कब है वो दे रखा हुआ है, और रेट ऑफ डिस्काउंट दे रखा हुआ है। फर्स्ट में वन लाख फोर्टी थाउजेंड का ड्यू डेट कितना है, जून फाइव है, और रेट ऑफ डिस्काउंट फोर्टीन, इस तरह से दे रखा हुआ है। आगे क्या बोल रहा है, calculate rebate on bill discounted as on thirty first March two thousand and twenty one and show the necessary journal journal entry. तो हम लोग को जर्नल एंट्री बनाना है और उसके बाद हम लोग को निकालना है रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटेड। तो चलिए एक बार सबसे पहले क्वेश्चन समझ लेते हैं, क्वेश्चन में क्या क्या दे रखा हुआ है उसके बाद हम लोग करते हैं। आ जाइए इलस्ट्रेशन नंबर वन में, इलस्ट्रेशन नंबर वन में आ जाइए। इलस्ट्रेशन नंबर वन में क्या क्या दे रखा हुआ है, सबसे पहले thirty first March two thousand and ten, two thousand and twenty मान लेते हैं। इसके टाइम हम लोग को दे रखा हुआ है रिबेट, रिबेट कितना दे रखा हुआ है twenty two thousand one sixty, मतलब पिछले साल का इनकम जो पिछले साल नहीं होना था नेक्स्ट ईयर में होना है, मतलब इससे thirty first March two thousand and twenty के पहले का इनकम ये हो जाता है रिबेट। तो ये हम लोग के पास दे रखा हुआ है। आगे यहाँ पे thirty first March two thousand and twenty one current year का हम लोग के डिस्काउंटिंग इनकम कितना दे रखा है, डिस्काउंट रिसीव कितना दे रखा है, ये discount income one lakh five thousand seven zero eight, ये करेंट ईयर का हम लोग के पास दे रखा हुआ है। आगे क्या दे रखा हुआ है, करेंट ईयर में बिल परचेज कितने का हुआ है, twelve lakh sixty four thousand का बिल परचेज हो रखा हुआ है। और ये बिल परचेज जो हो रखा हुआ है इसके लिए इंफॉर्मेशन दे रखा हुआ वो सारे बिल का कितने डिस्काउंट रेट क्या है और कितना ड्यू डेट है, मतलब किस आ, मतलब आ, उसके बाद क्या दे रखा हुआ है, ड्यू डेट दे रखा हुआ है क्या है बिल का। तो अब सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। सम्स में यही दे रखा हुआ था, सम्स में क्या क्या दे रखा हुआ था, रिबेट दे रखा हुआ था, उसके बाद डिस्काउंट इनकम दे रखा हुआ था, फिर बिल परचेज दे रखा है, बिल परचेज के साथ क्या दे रखा है, डिस्काउंटिंग रेट दे रखा हुआ है और ड्यू डेट दे रखा हुआ है। इसे हम लोग क्या निकालेंगे कि कितना करेंट ईयर का डिस्काउंट, कितना क्या है करेंट ईयर का है इनकम और कितना करेंट ईयर का नहीं है, वो हम लोग निकाल लेंगे। तो यहाँ देखिए, अगर बिल का ड्यू डेट ये रहा, ड्यू डेट कब रहा, thirty first March two thousand and twenty one के बाद अगर ड्यू डेट रहा तो वो तो नेक्स्ट ईयर का इनकम हो जाएगा। ये जो नेक्स्ट ईयर का इनकम होता है वही क्या होता है, रिबेट होता है, वही क्या होता है, रिबेट होता है। तो वही हम लोग को निकालना है। तो आ जाए सबसे पहले अमाउंट में दे रखा हुआ है वन लाख फोर्टी थाउजेंड, जिसका ड्यू डेट कितना दे रखा है, ड्यू डेट दे रखा है फाइव जून, ये टू थाउजेंड एंड ट्वेंटी वन का दे रखा हुआ है ड्यू डेट, फाइव जून दे रखा हुआ है। तो number of days from thirty first March two thousand and twenty one ये हम लोग निकालेंगे। फिर डिस्काउंटिंग रेट दे रखा हुआ है फोर्टीन परसेंट, तो हम लोग का डिस्काउंट इनकम निकल के आ जाएगा। नेक्स्ट ईयर के लिए कितना होगा डिस्काउंट इनकम या रिबेट, तो ये हम लोग को निकल के आ जाएगा। तो ध्यान दीजिए आप, कैलसी कहाँ गया, यहाँ से सॉल्यूशन है इलस्ट्रेशन नंबर वन का, ठीक है। अमाउंट वन लाख फोर्टी थाउजेंड, एक बार अमाउंट लिख लेते हैं, उसके बाद हम लोग निकालें फोर कितना है, फोर लाख थर्टी सिक्स थाउजेंड, फिर दे रखा हुआ है two lakh eighty two eighty two thousand, फिर four lakh zero six thousand. Total इसका करेंगे तो ये कितना आता है टोटल करने से one lakh forty thousand plus four lakh thirty six thousand plus two lakh eighty two thousand plus four zero six thousand. तो ये हम लोग के पास कितना आ गया, two lakh sixty four thousand का जितना हम लोग का क्या दे रखा हुआ था, बिल परचेज दे रखा हुआ था फोर लाख सिक्सटी फोर थाउजेंड का, वो हम लोग को मिल गया। ड्यू डेट सबका लिख लेते हैं, इसका कितना है जून ट्वेल्व है, और इसका कितना है जून ट्वेंटी फाइव, और इसका कितना दे रखा है जुलाई सिक्स, ये हो गया। और इसका डिस्काउंट रेट दे रखा है फोर्टीन परसेंट, फिर नेक्स्ट का भी फोर्टीन परसेंट दे रखा है, और लास्ट का कितना दे रखा हुआ है सिक्सटीन परसेंट, ये हम लोग का दे रखा हुआ है। तो अब डिस्काउंटिंग इनकम निकालते हैं हम लोग। यहाँ ध्यान दीजिए, जो thirty first March two thousand and eleven, thirty first March two thousand and eleven से पहले का अगर होता है, thirty first March two thousand and eleven से पहले का होता है, तो वो तो करेंट ईयर का हो गया इनकम, करेंट ईयर का इनकम हो गया जो इसमें ऑलरेडी इंक्लूडेड होगा।
जो इसके बाद का, जो इसके बाद का इनकम होता है वही तो रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटेड हो गया ना। जो thirty first March two thousand and twenty one के बाद ये हम लोग का था, यहाँ से यहाँ तक का फाइनेंशियल ईयर था, तो अब जो इसके बाद में होगा वही तो रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटेड हो गया ना, वही निकालना है। तो number of days from thirty first March two thousand and twenty one लिए, तो ये ले लिए। अब यहाँ थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद लेना है तो अप्रैल का थर्टी दिन, थर्टी डेज हो गया, मई का कितना हो जाएगा थर्टी वन डेज, और जून का कितना हो गया फाइव डेज। इस तरह से टोटल डेज कितना हो गया सिक्सटी सिक्स डेज। टोटल कितना डेज हो गया सिक्सटी सिक्स डेज हो गया। तो सिक्सटी सिक्स डेज हो गया, तो हम लोग निकाल लेते हैं one lakh forty thousand into fourteen percent into sixty six days divide by three sixty five. तो ये हम लोग का कितना double four three five double four हम लोग का आ गया डिस्काउंटिंग इनकम, जो रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटेड का होगा वो हम लोग का आ गया। फिर नेक्स्ट में निकालते हैं, यहाँ पे जून ट्वेल्व है तो यहाँ अप्रैल का थर्टी डेज, मई का थर्टी वन डेज और जून का कितना डेज हो गया ट्वेल्व डेज हो जाएगा। तो thirty plus thirty one plus twelve ये कितना आ गया सेवेंटी थ्री। अगर आप लोग को प्रॉब्लम होता है तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में दे रखा हुआ है नंबर, वहाँ भी पूछ सकते हैं। नेक्स्ट में आ जाए ट्वेंटी जून ट्वेंटी फाइव है तो इसमें कितना हो जाएगा thirty days plus thirty one days plus twenty five days, तो ये आ गया thirty plus thirty one plus twenty five, तो ये एटी सिक्स डेज आ गया। नेक्स्ट के लिए हम लोग निकालेंगे जुलाई के लिए, तो thirty days plus thirty one days plus thirty days, April May June July, जुलाई के लिए कितना है सिक्स डेज, तो ये thirty plus thirty one plus thirty plus six, तो ये हम लोग का कितना आ गया ninety seven days. Ninety seven days. यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अब हम लोग इनकम निकाल लेते हैं, तो four lakh thirty six thousand into fourteen percent into seventy three divide by three sixty five, तो इस टाइम हम लोग का इनकम कितना आ गया one two two zero eight, one two two zero eight आ गया। नेक्स्ट का निकालते हैं इस तरह से two lakh eighty two thousand into fourteen percent into eighty six divide by three sixty five, तो ये हम लोग का आ गया nine three zero two, nine three zero two. आगे फोर लैख सिक्स थाउजेंड का sixteen percent into ninety seven divide by three sixty five, तो इसका हम लोग के पास आ गया seventeen thousand two sixty three, seventeen thousand two sixty three. इस तरह से हम लोग का डिस्काउंटिंग इनकम कितना आ गया, ऐड कर लेते हैं three five double four plus one two two zero eight plus nine three zero two plus one seven two six three, तो ये हम लोग का आ गया फोर टू थ्री वन सेवन। ये हम लोग का ये क्या आ गया रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटेड वाला।
तो यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हम लोग को कैसे बनाना है, सबसे पहले जो, सबसे पहले हम लोग का जो यहाँ का रिबेट था वो करेंट ईयर का क्या हो जाएगा, इनकम हो जाएगा। जो यहाँ का रिबेट था वो क्या हो जाएगा, करेंट ईयर का इनकम हो जाएगा। तो ये रिबेट को हम लोग इनकम में ट्रांसफ़र करते हैं। तो एंट्री क्या हो जाएगा, जनरल एंट्री क्या हो जाएगा, rebate on bill discount, rebate on क्या, bill discount account debit to discount income. कितने का था हम लोग का डिस्काउंट का, हम करें मतलब कितने का था rebate on bill discounted opening का, ट्वेंटी टू वन सिक्सटी, तो ट्वेंटी टू वन सिक्सटी ये हो गया हम लोग का रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटेड। ये फर्स्ट एंट्री हो गया। फर्स्ट एंट्री क्या चीज़ का होता है, फर्स्ट एंट्री में हम लोग करते हैं जितना भी ओपनिंग रिबेट होगा वो करेंट ईयर के लिए क्या हो जाएगा, इनकम हो जाएगा। जितना भी ओपनिंग रिबेट था वो हम लोग का करेंट ईयर के लिए इनकम हो जाएगा, तो वो हम लोग ट्रांसफ़र कर लिए। अब हम लोग सेकेंड एंट्री बनाते हैं। सेकेंड एंट्री में क्या बनाएंगे कि जितना भी हम लोग का करेंट ईयर का रिबेट हुआ, करेंट ईयर का क्या हुआ, रिबेट हुआ, वो नेक्स्ट ईयर का इनकम होगा। तो मतलब करेंट ईयर के इनकम में से उसको माइनस करना है ना, तो इनकम से माइनस करेंगे तो डिस्काउंट इनकम अकाउंट डेबिट हो जाएगा to rebate on bill discounted. ये हम लोग निकाले हैं रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटेड जो करेंट ईयर का नहीं है। कितना हुआ था, forty two thousand three one seven, तो यहाँ पे लिख देते हैं forty two thousand three one seven, forty two thousand three one seven, ये आ गया सेकेंड एंट्री। अब हम लोग करते हैं थर्ड एंट्री। थर्ड एंट्री में क्या होता है कि करेंट ईयर का इनकम हम लोग का टोटल कितना है उसको हम लोग क्या करेंगे, प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफ़र करेंगे। करेंट ईयर के इनकम को हम लोग को प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफ़र करेंगे। तो यहाँ पे discount on bill account debit, discount on bill account debit to profit and loss account, ये हो गया। जो पिछले साल का हम लोग का इनकम था two two one six zero rebate on bill discounted था, वो तो करेंट ईयर का इनकम हो गया। और करेंट ईयर का इनकम हम लोग को ट्रायल बैलेंस में दे रखा, ट्रायल बैलेंस में कितना दे रखा हुआ है हम लोग को, one zero five seven zero eight, तो one zero five seven zero eight इसमें से माइनस करेंगे जो इस साल का इनकम नहीं था, इस साल का इनकम नहीं था, जो रिबेट था वो हम लोग माइनस करेंगे करेंट ईयर का रिबेट, तो four two three one seven minus करें तो ये कितना आ गया हम लोग का, two two one six zero plus one zero five seven zero eight plus sorry minus four two three one seven, तो ये हम लोग का कितना आ गया, Eight triple five one, eight triple five one, eighty five thousand five fifty one. बस हम लोग को यही करना था, समझ में आ गया ना। देखिए हम लोग क्या करते हैं, जो भी ओपनिंग क्या होगा, ओपनिंग रिबेट होगा वो करेंट ईयर के लिए क्या हो जाएगा, इनकम हो जाएगा। तो ओपनिंग रिबेट को हम लोग करेंट ईयर के लिए इनकम होता है तो उसमें ट्रांसफ़र कर देते हैं। फिर नेक्स्ट में जो करेंट ओपन ये हो गया, फिर यहाँ जो रिबेट होगा, जो मतलब नेक्स्ट ईयर के लिए रिबेट होगा, उसको हम लोग क्या करेंगे, माइनस करेंगे ना। तो उसको हम लोग क्या करते हैं, माइनस कर देते हैं, मतलब डिस्काउंटिंग इनकम में से क्या कर देते हैं, लेस कर देते हैं। तो ये हो गया हम लोग का। नेक्स्ट में क्या करते हैं हम लोग, बाकी जो हम लोग का इनकम होता है यहाँ पे डिस्काउंटिंग इनकम जो बाकी हुआ, तो रिबेट देखिए ओपनिंग वाला था तो ये तो करंट ईयर का इनकम हो गया, तो opening rebate plus discounting income, और जो इस साल में नेक्स्ट ईयर का इनकम है उसको तो माइनस करेंगे ना, तो उसको माइनस करके हम लोग प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफ़र कर देते थे, यही था। नेक्स्ट इलस्ट्रेशन करेंगे तो और भी अच्छे से क्लियर हो जाएगा, तो बने रहिए।